स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Kataria pharmacy में। दोस्तों आज इस वीडियो में अपन देखेंगे quality assurance की यूनिट सेकंड का सेकंड पार्ट। दोस्तों दोस्तों फर्स्ट पार्ट अपन अपने चैनल पे अपलोड कर चुके हैं, तो वहाँ जाके आप इसको देख सकते हो। दोस्तों इस वीडियो में अपन देखेंगे प्रीमाइजेज के बारे में। प्रीमाइजेज का मेनली मतलब क्या होता है, जो industry होती है जिसमें अपन मतलब जो मेडिसिन उनका प्रोडक्शन करवाते हैं, उसकी जो स्ट्रक्चर होती है, मतलब कैसे बनी हुई होती है, बिल्डिंग कैसी है उसकी, उसके मतलब डिफरेंट डिफरेंट कंपार्टमेंट हैं वो कैसे हैं, उसी में उसी मतलब मतलब जो सभी होते हैं ना, ये ये सभी इंक्लूड किए जाते हैं प्रीमाइजेस में। तो इसके डिटेल स्टडी करेंगे आज इस वीडियो में। दोस्तों थ्योरी पार्ट है तो आप इसको ध्यान से देखना क्योंकि थ्योरी ज़्यादा है, आप स्किप मत करना वीडियो को, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपने फ्रेंड्स तक शेयर कर दो। चलो शुरू करते हैं वीडियो को। प्रीमाइजेस इंट्रोडक्शन देख लेते हैं प्रीमाइजेस का। The location, environment, plant layout and construction of premises directly or indirectly affect quality of the pharmaceutical, thus play and significant role in the pharmaceutical. मतलब जो Premises होता है उसका मेन रोल होता है, जो प्रोडक्ट अपन फॉर्म कर रहे हैं वो मतलब उसकी क्वालिटी कैसी होगी। तो इसमें फर्स्ट है, अपन अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग चलेंगे। फर्स्ट टॉपिक दे रखा है इसमें डिज़ाइन एंड कंस्ट्रक्शन। तो डिज़ाइन एंड कंस्ट्रक्शन में देखते हैं क्या क्या होता है। The premises to be used for the manufacturing process, packaging and holding of drug products should be suitable size, design and construction and location. मतलब सूटेबल होने चाहिए डिज़ाइन, लोकेशन वगैरह सब कुछ अपने प्रोडक्ट के according. The premises should also abide by the condition laid down in the factory act. मतलब जो फैक्ट्री एक्ट है 1948 में, उसके अकॉर्डिंग जो प्रीमाइज है वो मैन्युफैक्चर होनी चाहिए। The following guidelines should be following followed during plant design and construction. पहले देखते हैं वॉल, वॉल के बारे में, वॉल कैसे होनी चाहिए। The finish of these wall should be smooth and with plaster, enamel and epoxy paint. मतलब जो वॉल होती हैं industry की, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज की, वो फिनिश होनी चाहिए और उनके ऊपर इनेमल और एपॉक्सी पेंट किया जाना चाहिए। Pre fabricated portion should be use in the packaging area where flexibility of layout is required. Second है फ्लोर। फ्लोर में क्या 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 ध्यान रखना चाहिए इसमें। Floor covering should the such that they are durable, easily cleanable. मतलब वो ड्यूरेबल होना चाहिए, इजीली क्लीनेबल होना चाहिए and resistant to chemical with each with it would come into contact. मतलब जो केमिकल उससे कॉन्टैक्ट में आते हैं अपने फ्लोर से, उससे रेसिस्टेंट होना चाहिए। Flooring should be washable, smooth without cracks and should not allow dust accumulation. मतलब वॉशेबल होनी चाहिए फ्लोरिंग, जिसको प्रॉपरली वॉश किया जा सके और उसके ऊपर कोई भी डस्ट एक्यूमुलेट नहीं होनी चाहिए।
सम एग्जाम्पल हैं हमारे फ्लोर्स में क्या क्या यूज़ किया जा सकता है इसके लिए। सम कॉमनली यूज कवरिंग क्या है, टेराजो और क्रेमिक एंड विनाइल टाइल। जो ये विनाइल टाइल्स हैं not in production, production area में इनका यूज़ नहीं करते हैं। इसके बाद थर्ड है इसमें सीलिंग। अपन पढ़ रहे हैं डिजाइन एंड कंस्ट्रक्शन में, तो इसमें थर्ड है सीलिंग। सीलिंग में क्या होता है दोस्तों, in the manufacturing area the ceiling should be seamless plaster and gypsum board. मतलब मेनली सेमलेस प्लास्टर और जिप्सम बोर्ड की बनी होनी चाहिए। With the smooth finish, smooth finish होनी चाहिए, जिससे क्या होगा जो डस्ट वगैरह है वो अक्यूमुलेट नहीं होगी उसके अंदर। All ceiling feature like light fitting, air outlet should be so design and their permit cleaning and reduce dust accumulation. मतलब वो अगर फिनिश होगी उसकी लेवलिंग तो डस्ट का एक्यूमुलेशन नहीं होगा उसके ऊपर। तो ये सीलिंग हो गई। इसके बाद सर्विस, सर्विस कैसी होनी चाहिए, adequate provisional should be made for the drainage water system electrically for easy maintenance of the building. मतलब वो सब कुछ प्रॉपर अकॉर्डिंग वाइज मेड होना चाहिए, जो जैसे ड्रेनेज हो गया, वाटर सिस्टम हो गया, स्टीम इलेक्ट्रिसिटी, जिससे कि उसको मेंटेनेंस करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए वर्कर्स को। इसके बाद लाइटनिंग, लाइटनिंग कैसी होती है, adequate amount of light, lux और फुट कैंडल मेनली यूज होते हैं इसमें, should reach the working surface of each area involve in the production of pharmaceutical. Normally range of 30 to 50 foot candle is suitably to provide work comfort. मतलब जैसी जितनी अच्छी लाइट होगी उतना वर्क कंफर्ट होगा वर्किंग जो वर्कर होते हैं उनके लिए। इसके बाद सेकंड है फर्स्ट डिजाइन एंड कंस्ट्रक्शन देख लिया अपन ने Premises के अंदर। अब देखेंगे प्लांट लेआउट। प्लांट लेआउट क्या होते हैं, इसके टाइप कितने होते हैं, सभी देखेंगे। वीडियो को स्किप मत करना दोस्तों, आप पूरा देखना जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। प्लांट लेआउट क्या होता है, plant layout is the area within the factory building where physical facility like machinery, equipments, furniture etc are arrange such to permit quick flow of the material at lowest cost. मतलब जो मैन्युफैक्चरिंग industry होती है उसके अंदर जो मशीनरी, इक्विपमेंट एंड फर्नीचर होता है वो मतलब एक प्रॉपर वे में अरेंज होना चाहिए, जिससे क्या है मतलब जो प्रोडक्शन में कॉस्ट लगती है वो भी कम हो सके और जो वर्किंग वर्कर्स होते हैं उनके लिए भी कंफर्ट हो। A proper layout can be produced by the arrangement of processing, storage and handling area in efficient coordination. Important of plant layout, क्या important है plant layout का? It allow easy production flow, easy production flow. It provide flexibility of operation, it provide safety, it provide comfort at work.
Types of plant layout. Manufacturing unit plant layout is the following four type. Four type के हैं दोस्तों, कौन कौन से हैं देखते हैं। प्रोडक्ट और line layout, product and line layout. In this layout all the equipment, machine, tool and other items required for processing, मतलब जो भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं प्रोडक्शन के लिए are arrange as per the sequence in which the operation including production, testing and packaging. मतलब सीक्वेंस में अरेंज होते हैं, मतलब पहले प्रोडक्शन होगा, उसके बाद टेस्टिंग होगी, उसके बाद उसकी पैकेजिंग हो जाएगी। एडवांटेज क्या है इसके? फर्स्ट के, फर्स्ट कौन था, था प्रोडक्ट एंड लाइन लेआउट। तो इसके एडवांटेज क्या है? Low cost of material handling, मतलब हैंडलिंग में लो कॉस्ट लगेगी। Continuous work flow, work flow continue हो जाएगा। Optimum use of floor space, floor space का आप ऑप्टिमम यूज कर सकते हैं इसके द्वारा। सेकंड है प्रोसेस लेआउट। इसमें क्या है, in this layout all the equipment, machine E T C are not arrange as per the sequence of operation. Operation के अकॉर्डिंग सीक्वेंस में नहीं होते हैं इसमें अरेंज जो भी हैं मशीन्स वगैरह equipments. The department should be located at minimum distance to avoid long distance movement of material. मतलब इसमें मिनिमम डिस्टेंस में ही जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, जो मशीनरी इक्विपमेंट है, वो अरेंज होते हैं, जिससे कि लॉन्ग डिस्टेंस मूवमेंट कम हो जाता है, अवॉइड हो जाता है। एडवांटेज क्या है इसकी प्रोसेस लेआउट की? Lower initial capital investment, lower initial capital investment. And location layout, ये थर्ड है। In this layout complete product और major part of its product at fix location, मतलब लगभग कंप्लीट प्रोडक्ट एक ही लोकेशन पे प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया जाता है। इसके एडवांटेज क्या है? Time and cost saving, flexible layout, adjustment can be made. इसके बाद फोर्थ है इसमें combined layout. This layout is a combination of product and process layout to take, मतलब जो अपने पीछे पड़ा था product and process layout to take the advantage of both, मतलब इसमें दोनों को कंबाइंड किया है जिससे दोनों की एडवांटेज एक जगह मिल सके। तो दोस्तों ये प्लांट लेआउट पढ़ लिया सेकंड पे, अब थर्ड पढ़ेंगे सैनिटाइजेशन, मतलब बिल्डिंग को क्लीन कैसे रखा जाए उसके लिए क्या क्या कर सकते हैं अपन। Building use for manufacturing, processing, packaging, storing of drug product would be maintained under clean and sanitary condition, should be not ingested with rodent, bird, insect and other vermin. मतलब जो भी अपन यूज कर रहे हैं industry वर्किंग एरिया, उसमें जो भी है इन्फेक्टेड रोडेंट्स, बर्ड्स, इंसेक्ट हैं, उनकी एंट्री नहीं होनी चाहिए, वो प्रॉपर सैनिटरी कंडीशन में होनी चाहिए, जिससे क्या जो प्रोडक्ट है हमारा वो सेफ रह सके, उसमें कोई भी कंटामिनेशन का चांसेस ना बने।
The cleaning procedure should be written and validated suitably. The routine sanitation program should be conducted, properly record and should indicate the following. क्या क्या होना चाहिए इसके अंदर प्रॉपर सैनिटाइजेशन प्रोग्राम में? Specific area to be clean and cleaning interval, मतलब जो भी स्पेसिफिक एरिया उसको इस क्लीन किया गया है और कितने टाइम में किया गया है। Cleaning procedure to be followed including equipment and material to be use are cleaning. Personnel assign for the cleaning operation, मतलब एक पर्सन अपॉइंट किया जाता है क्लीनिंग ऑपरेशन के लिए। इसके बाद है मेंटेनेंस, फोर्थ है maintenance. Building use in the manufacturing, packaging और warehousing of drug products should should be properly maintain. Maintain होनी चाहिए, क्योंकि कंडीशन मेंटेन होगी तो प्रोडक्ट हमारा क्वालिटी से बनेगा। A deteriorated building present a poor image of the facility and allow affect the product quality, मतलब डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता है प्रोडक्ट की क्वालिटी पे अगर प्रॉपर बिल्डिंग का मेंटेनेंस नहीं होता है तो। Any crack or hole in the wall, floor and ceiling of warehouse can provide entry of insects, birds, rodent, dirt and micro organism. ये तो होना ही है, अगर होल वगैरह है तो बर्ड्स भी आ सकते हैं उसके अंदर, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, रोडेंट कुछ भी आ सकता है जो हमारे लिए सेफ नहीं है हमारे प्रोडक्ट के लिए। Thus increase the risk of cross contamination and microbial growth. Fifth है एनवायरमेंटल कंट्रोल। एनवायरमेंटल में क्या क्या कंट्रोल रखना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट है हमारे प्रोडक्ट को सेफ रखने के लिए। Environment indicate the entire surrounding, मतलब चारों तरफ जो भी है environment. Pharmaceutical manufacturing plant produce large amount of waste material that pollute environment, मतलब ये तो है कि अगर अपन केमिकल से ड्रग बनाएंगे तो वेस्ट तो निकलेगा उनमें, वो भी हार्मफुल होता है। Every pharmaceutical manufacturing should take appropriate step to reduce generation of waste material. सभी industry लगभग ऐसे स्टेप यूज़ करती हैं जिससे कि जो वेस्ट मटेरियल उसको रिड्यूस कर सकें। In the premise the product and its residue and waste should neither be allowed to escape in the atmosphere, मतलब डायरेक्टली एटमॉस्फेयर में ना एस्केप करें, nor be discharge directly into the normal drainage system. Drainage system में भी डायरेक्टली इसको डिस्पोज ना करें। The proper maintenance of environmental condition like temperature, humidity and are required for proper manufacturing of the drug product. The facility providing special environmental condition of pressure differential and between room should be monitored regularly. तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।